Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.
नमस्कार साथियों, तो आज की इस वीडियो में अपन बात करेंगे कि आपकी आरपीवीटी की काउंसलिंग शुरू होने वाली है। तो आपको जैसे कॉलेज अलॉट होता है तो आपको तीन प्रकार की सीट अलॉट हो सकती है, आपको तीन प्रकार की सीट मिल सकती है, गवर्नमेंट सीट, पेमेंट सीट और प्राइवेट सीट। तो इनकी मैं फीस बताऊंगा आपको इस वीडियो में कि गवर्नमेंट सीट की कितनी फ़ीस होती है, प्राइवेट सीट की कितनी फ़ीस होती है और पेमेंट सीट की कितनी फ़ीस होती है और कौन से कॉलेज में कौन सी सीट होती है। और आप पता भी लगा सकते हो कि आपको कौन सी सीट मिलने वाली है। मैंने कट ऑफ वाला वीडियो डाल रखा है, बिल्कुल सही और सटीक कट ऑफ बताई हुई है उसमें कि 2021 की क्या कट ऑफ रहने वाली है और आपको कितने नंबर पे कौन सी सीट मिलेगी। इसलिए सबसे पहले तो आप एक काम करना कि आपने अगर वो वाला वीडियो नहीं देखा है तो उस वाले वीडियो को ज़रूर देख लेना और ये वाला वीडियो आपको एंड स्क्रीन पे मिल जाएगा। जैसे ये वीडियो ख़त्म होगा तो जो कट ऑफ वाला वीडियो है वो आपको एंड स्क्रीन पे मिल जाएगा। और आप किसी भी इंस्टीट्यूट में अगर एडमिशन लेना चाहते हो तो उसके फीस के बारे में आपको ज़रूर पता होना चाहिए, क्योंकि फीस वाला बहुत लफड़ा होता है और अगर कुछ स्टूडेंटों को पता नहीं होता है फीस के बारे में और एडमिशन ले लेते हो फिर पैसे की दिक्कत आती है, तो बाद में बहुत सारे स्टूडेंट्स एडमिशन कैंसिल करवाते हैं, बहुत सारी दिक्कत आती है। इसलिए आपको फीस के बारे में ज़रूर पता होना चाहिए कि कौन सी सीट की कितनी फ़ीस है। और बहुत सारे स्टूडेंटों की डिमांड थी कि बॉस हमको इसके बारे में पूरा डिटेल से बताओ कि कौन सी सीट की कितनी फ़ीस है, तो मैं आपको बता देता हूँ। अब सबसे पहले कि Government college होते हैं, Government college में आपको दो प्रकार की सीट मिलेगी। फर्स्ट सीट मिलेगी रेगुलर और दूसरी सीट मिलेगी पेमेंट। ये आपके रैंक के ऊपर डिसाइड करता है कि आपके कितनी रैंक है, रैंक के ऊपर ही आपको कॉलेज अलॉट होगा, गवर्नमेंट प्राइवेट। और Government college में आपको दो ही प्रकार की सीट मिलेगी, रेगुलर और पेमेंट सीट। और जो Government college है वो तीन ही कॉलेज है, C V S Bikaner, Navania college Udaipur में है और P G I V R Jaipur में। ये तीन ही कॉलेज है गवर्नमेंट के और इन तीन ही कॉलेजों में आपको ओनली फॉर पेमेंट सीट मिलेगी। और जो प्राइवेट कॉलेज है उनमें ओनली फॉर आपको प्राइवेट सीट ही मिलेगी। और ये जो तीन Government college है इन तीनों में मैं सीट का रेशियो बता देता हूँ आपको कि जो रेगुलर और पेमेंट सीट का रेशियो क्या होता है। तो ये जो तीनों कॉलेज है इनमें गवर्नमेंट और पेमेंट सीट का रेशियो होता है फिफ्टी फिफ्टी परसेंट, पचास परसेंट सीट रेगुलर होगी और पचास परसेंट सीट पेमेंट सीट होगी तीनों कॉलेजों में। और बहुत सारे स्टूडेंटों को ये भी कंफ्यूजन होता है कि जो पेमेंट सीट होती है उसकी फीस हर साल पे करनी पड़ती है या नहीं करनी पड़ती है। इसलिए सभी डाउट्स आपके इस वीडियो में जरूर क्लियर हो जाएंगे, इसलिए वीडियो के एंड लास्ट तक जरूर देखना। एक बहुत बड़ी खुशखबरी है सभी स्टूडेंटों के लिए, जो भी आरपीयूटी में एडमिशन लेना चाहते हैं उन सभी के लिए, वो भी मैं इस वीडियो के बीच में बताऊंगा।
और अब अपन बात कर लेते हैं कि राजस्थान में जो तीन Government college है उनमें जो पेमेंट सीट और रेगुलर सीट मिलती है उसमें क्या मोटा डिफरेंस है उसके बारे में बात कर लेते हैं थोड़ी सी, क्योंकि पेमेंट सीट को लेके और रेगुलर सीट को लेके बहुत सारे लोगों के मन में बहुत अलग अलग प्रकार के डाउट्स होते हैं। तो मैं इसमें जो मोटा मोटा डिफरेंस होता है वो मैं आपको बता दूंगा इस वीडियो में। सबसे मोटा डिफरेंस होता है कि जो फीस लगती है वही सबसे मोटा डिफरेंस होता है रेगुलर और पेमेंट सीट में जो इसकी फीस लगती है वही सबसे मोटा डिफरेंस है। तो जो रेगुलर सीट होता है उसकी बहुत कम फीस लगती है क्योंकि वो गवर्नमेंट द्वारा सब्सिडाइज होती है, और जो पेमेंट सीट होती है वो सेल्फ फाइनेंस सीट होती है, उसका बहुत ज़्यादा आपको फीस पे करना पड़ता है, बहुत ज़्यादा आपको फीस देना पड़ता है। तो मोटा मोटा डिफरेंस, सबसे मोटा डिफरेंस यही है कि रेगुलर और पेमेंट सीट में फीस का, कि रेगुलर सीट की बहुत कम फीस लगती है और पेमेंट सीट की बहुत ज़्यादा फीस लगती है। अब वो कितनी लगती है वो भी मैं आपको बता देता हूँ। तो आपको अगर Government college में रेगुलर सीट मिलता है और आप जनरल कैटेगरी से बिलोंग करते हो, जनरल कैटेगरी के कैंडिडेट हो बॉयज़, तो आपकी पंद्रह हज़ार सात सौ रुपये आपकी एक साल की फीस लगेगी रेगुलर सीट की। और अब मैं बता देता हूँ कि जो जनरल की गर्ल्स है या ई डब्ल्यू एस से कोई भी कैंडिडेट है, गर्ल्स या बॉयज़ या S C S T O B C से कोई भी कैंडिडेट है बॉयज़ या गर्ल्स, तो उसकी फीस होगी रेगुलर सीट की, जो Government college में रेगुलर सीट होता है उसकी फीस होगी पाँच हज़ार सात सौ चालीस रुपये। तो मैंने सभी कैटेगरी की रेगुलर सीट की जो फीस होती है वो मैंने बताई दी, वो आपके समझ में आ गया होगा। और मैं एक बात आपको बता देता हूँ कि जैसे मैं जितनी बातें बताऊंगा इसमें बहुत इंपॉर्टेंट बातें बताऊंगा, इसलिए वीडियो को एंड लास्ट तक जरूर वॉच करना। और आपको फिर भी किसी भी प्रकार का कोई भी डाउट होता है मेरी बताई हुई जानकारी में, तो मेरा इंस्टाग्राम अकाउंट है vetdrtaji के नाम से, वहां पे जाके आप पर्सनली मैसेज करके मेरे से कुछ ही पूछ सकते हो, या इसका जो कमेंट बॉक्स है वहां पे आप कमेंट करके आप पूछ सकते हो आराम से। और अब मैं बता देता हूं आपको कि जो Government college है उनमें आपको अगर पेमेंट सीट अलॉट होता है तो पेमेंट सीट का कितना क्या फीस है। पेमेंट सीट का फीस होता है साथियों कि जो मैंने रेगुलर सीट की फीस बताई है उसमें आपको दो लाख रुपए ऐड करने हैं, दो लाख रुपए और एक्स्ट्रा देने हैं, कोई सी कैटेगरी का स्टूडेंट हो, रेगुलर जो फीस होती है रेगुलर सीट की वो तो आपको देनी पड़ेगी, उसके अलावा आपको दो लाख रुपए और देने पड़ेंगे। ये होते पेमेंट सीट की फीस। अब मैं इस पे भी चर्चा करूंगा कि बहुत सारे स्टूडेंटों का ये भी डाउट होता है कि जो पेमेंट शीट होती है उसकी फीस हर साल देनी पड़ती है या एक ही साल देनी पड़ती है। सभी लोगों का एक क्वेश्चन होता है कि जो पेमेंट शीट होती है उसकी हर साल फीस लगती है या एक ही साल फीस देनी पड़ती है, तो उससे बात करूंगा। उससे पहले आप लोगों से मेरी एक ही रिक्वेस्ट है कि आप अभी भी मेरे चैनल पर नए हो और आपको आगे भी भविष्य में ऐसी ऑफिशियल इन्फॉर्मेशन चाहिए, क्योंकि ऑफिशियल मैं इसलिए बोलता हूँ कि तब भी मैं इन्फॉर्मेशन पे वीडियो बनाता हूँ, तब मैं सर से कंफर्म करता हूँ एक बार चीज़ों के बारे में, उसी के बाद मैं आपको वीडियो बना के देता हूँ इन्फॉर्मेशन पे। वैसे मैं जनरली वेटनरी मेडिसिन पे वीडियो बनाता हूँ, लेकिन इस महीने में ओनली फॉर काउंसलिंग के ऊपर ही वीडियो बनाऊंगा, इसलिए आपको काउंसलिंग की पूरी अपडेट मिलेगी एंड लास्ट तक। इसलिए आप अभी मेरे चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना और जो घंटे वाला बटन दिख रहा है इसमें ऑल वाला ऑप्शन जरूर दबा, ताकि आपको समय समय पर नोटिस मिलता रहे और आपको समय समय पर इंफॉर्मेशन मिलती रहे, आपको काउंसलिंग में किसी प्रकार की दिक्कत ना आए। और आप सभी स्टूडेंटों के लिए एक बहुत बड़ी खुशखबरी है, जितने भी स्टूडेंट पेमेंट शीट उठाना चाहते हैं उनके लिए, वो कोई सी भी कैटेगरी से बिलोंग करते हो, S T, S C, O B C, general, M B C, सभी के लिए कि आप पेमेंट शीट उठाकर आराम से डॉक्टर की डिग्री फ्री में कर सकते हो, आराम से अपनी BVSc की डिग्री कर सकते हो। जितनी फीस लगती है आपको पूरी की पूरी फीस वापस रिफंड मिल जाएगी। उसका क्या सिस्टम होता है, कैसे वापस मिलती है पूरी फीस, वो ज़रूर आप वीडियो में देख लेना। उस पर मैंने पूरा डिटेल से वीडियो बना के डाल रखा है, आपको वो वाला वीडियो एंड स्क्रीन पे मिल जाएगा। इसलिए आपको अगर पेमेंट शीट मिलती है तो आप पेमेंट शीट छोड़नी नहीं, आपको पेमेंट शीट जरूर लेनी है। लेकिन अगर आप उस क्राइटेरिया के अंदर आते हो तब भी आपको जो पेमेंट शीट की फीस होती है वो वापस मिलेगी, इसलिए वो वाला वीडियो ज़रूर देख लेना। और आपको वो वाला वीडियो कहीं ढूंढने की जरूरत नहीं है, जैसे ये वीडियो अभी ख़त्म होगा तो इसके एंड स्क्रीन पे आपको वो वाला वीडियो मिल जाएगा। और आप लोगों को अब बता देता हूँ कि ये जो पेमेंट शीट की फीस होती है वो हर साल देनी पड़ती है, एक साल। बिल्कुल साथियों ये आपको हर साल देनी पड़ेगी पूरी डिग्री में, जितने भी साल आप डिग्री करोगे उतनी साल आपको हर साल जो पेमेंट शीट के दो लाख रुपए लगते हैं वो आपको देने देने हैं। इसलिए अगर आप दे सकते हो दो लाख रुपए हर साल पे कर सकते हो, इतनी फीस उठा सकते हो आप लोग, इसलिए अब पेमेंट शीट उठाना क्लियर हो ही गया होगा कि आपको हर साल फीस देनी पड़ेगी दो लाख रुपए जो पेमेंट शीट की फीस होती है।
तब भी आप आप लोगों का डाउट
जैसे आपकी नेक्स्ट क्लास स्टार्ट होती है, जैसे आप पास आउट हो जाते हैं फर्स्ट ईयर से और सेकेंड ईयर में एडमिशन लेते हो, तब आपको पूरी की पूरी दो लाख और जो रेगुलर सीट की फीस लगती है वो पूरी की पूरी आपको भरनी पड़ेगी हर साल। और अब मैं आपको जो प्राइवेट कॉलेज है राजस्थान में आरपीवीटी के, उनमें कितनी क्या फीस लगती है उसके बारे में आपको समझा देता हूं। आप सभी लोगों से मेरी एक ही रिक्वेस्ट है कि जितने भी स्टूडेंट आरपीवीटी में एडमिशन लेना चाहते हैं उनको ये पता लगाना है कि कौन से कॉलेज में कितनी सीट है, कौन सी कैटेगरी की। उस टॉपिक पे अगर आप लोगों को वीडियो चाहिए तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताना, तभी मैं उस टॉपिक पे वीडियो डालूंगा। और आपको अगर वीडियो अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर देना और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक ज़रूर शेयर करना ताकि सभी स्टूडेंटों को सही और सटीक इन्फॉर्मेशन पता लग सके, काउंसलिंग करवाने में किसी प्रकार की दिक्कत ना हो। और अब मैं आप लोगों को प्राइवेट कॉलेज की फीस बता देता हूँ कितनी क्या फीस है प्राइवेट कॉलेजों की। और प्राइवेट कॉलेज में भी दो प्रकार की सीट होती है, एक तो मैनेजमेंट वाली होती है और एक बिना मैनेजमेंट वाली सीट होती है। तो इनमें फीस का ही डिफरेंस होता है मैनेजमेंट वाली सीट में और बिना मैनेजमेंट वाली सीट में। आपको बता रहा हूँ कि जो प्राइवेट कॉलेज होती है उसमें नॉन मैनेजमेंट वाली सीट होती है, बिना मैनेजमेंट वाली सीट उसकी फीस होती है हर साल की आपको पाँच लाख रुपए पे करना पड़ेगा, हर साल पाँच लाख रुपए देना पड़ेगा।
उसके अलावा हॉस्टल फीस वगैरह, एडमिशन फीस वगैरह वो अलग होती है। ऐसे करके हर साल का आपको लगभग छः लाख से ऊपर का खर्चा उठाना पड़ेगा, हॉस्टल फीस वगैरह सब कुछ ऐड करके। जो प्राइवेट कॉलेज में मैंने नॉन मैनेजमेंट वाली सीट की जो फीस बताई वो आपके समझ में आई गई होगी, और ये मैंने बताई थी वो आपके समझ में आई गई होगी जो फीस प्राइवेट कॉलेज में नॉन मैनेजमेंट की बताई थी। और अब मैं बता रहा हूँ आपको मैनेजमेंट वाली सीट की क्या फीस लगती है। तो जो मैनेजमेंट वाली सीट होती है उसकी फीस लगती है आपकी छः लाख रुपए पर ईयर। तो आप अगर मैनेजमेंट कोटे से सीट उठाते हो प्राइवेट कॉलेज में तो आपको हर साल लगभग सात से साढ़े सात लाख रुपए पे करने पड़ेंगे, ये सालाना फीस है। अब फीस आप लोगों के समझ में आई गई होगी, आप कोई सी कैटेगरी से बिलोंग करते हो, ये प्राइवेट कॉलेज में सभी कैटेगरी के लिए सेम फीस होती है, इसमें कोई छूट नहीं मिलती है कैटेगरी से। तो आप लोगों के मेरी दी हुई जानकारी समझ में आई गई होगी। और आपको फिर भी किसी प्रकार का कोई भी डाउट होता है तो मेरा इंस्टाग्राम अकाउंट है vet D R Taji के नाम से, वहाँ पे जाके आप मेरे को कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर पूछ लेना।
और जैसे आप लोगों की काउंसलिंग स्टार्ट।
स्टार्ट होगी तो मैं आप लोगों को हर प्रकार की इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड कर दूंगा, जैसे आप लोगों की काउंसलिंग स्टार्ट होगी, कैसे आप लोगों को काउंसलिंग करवानी है, कैसे सीटें चूज करनी है, कौन कौन सी सीट डालनी है। इसलिए अगर आपको आगे भी ऐसी सही और सटीक ऑफिशियल इन्फॉर्मेशन चाहिए तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना। और आप लोगों से मेरी एक ही रिक्वेस्ट है कि आप लोगों को अगर वीडियो अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक जरूर कर देना और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक जरूर शेयर करना। Thank you all of you, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।